सो गाइस, क्या आप लोगों को भी आपका जो call of duty mobile game है, जैसे आप लोग उसको अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर यहाँ पे फेसबुक या फिर ट्विटर या फिर जीमेल किसी भी आईडी से लॉगिन करने जाते हैं, क्या आप लोगों को यहाँ पे सेम एरर शो हो रहा है जो मेरे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, app not active, this app is no accessibility right now and the app developer is aware of the issue. अगर आपको सेम यही एरर आपके call of duty mobile game को यहाँ पे लॉगिन करते समय देखने को मिल रहा है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर आए एंड मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आप लोग इस एरर को किस प्रकार से परमानेंटली फिक्स आउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, आप लोगों को बताते हैं कि आप लोगों को क्या ट्रिक्स एंड मेथड फॉलो करनी है अपनी इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको जो ट्रिक एंड मेथड मैं बताऊँगा उसको फॉलो करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है फेसबुक लॉगिन या फिर जीमेल लॉगिन आप लॉगिन नहीं कर पा रहे अपने call of duty mobile game के साथ में, अगर मैं आप लोगों को जो ट्रिक बताऊंगा उसको ट्रिक को यूज़ करने के बाद आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाती है। एंड आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को विजिट कर रहे हो तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन कॉल पे सेट कर लेना मोर फॉर अपडेट्स के लिए। सो गाइस, बात करते हैं कि आप लोगों को यहाँ पे इस एरर को किस प्रकार से फिक्स आउट करना है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, जैसे अब मैं अपने call of duty mobile game को अपने मोबाइल फोन के ऊपर ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप लोग देख सकते हैं, जैसे मैं अपने गेम को यहाँ पे फेसबुक या फिर जीमेल अकाउंट से लॉगिन करने जाऊँगा तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा मेरे को यहाँ पे क्या एरर शो हो रहा है। जैसे मैं यहाँ पे साइन इन विद फेसबुक करूँगा तो मेरे को यहाँ पे एक इस तरीके का एरर शो हो जाता है, जिस कारण मेरा जो यहाँ पे अकाउंट है लॉगिन नहीं हो रहा है, मेरा फेसबुक आईडी, एंड मेरे को यहाँ पे इस तरीके का एरर देखने को मिला है, App Not Active. तो इसको आप लोगों को फिक्स आउट कैसे करना हो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो इस एरर को फिक्स आउट करने के लिए आप लोगों को क्या ट्रिक्स एंड मेथड करनी है सबसे पहले फॉलो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी ऐप इन्फो के अंदर जाना है। जो भी मोबाइल फ़ोन आपके पास होगा आपको ऐप इन्फो देखने को मिल जाएगी आपके मोबाइल फ़ोन के ऊपर। अब आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, आप लोगों को इसकी परमिशंस वगैरह चेक कर लेनी है। अगर आपकी सभी परमिशंस अलाउ है तो आप लोगों को अलाउ करके रखनी है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज वाला जो ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको इसको ऑफ करके दोबारा से ऑन करना है एंड ओके पे टैप कर देना है। इतना सब करने के बाद आपको यहाँ पे clear all data and clear all cache का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको क्लियर ऑल कैच कर लेना है। अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे ध्यान से देना है वीडियो के अंदर। आप लोगों को बैक आना है। बैक आने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पे फाइनली आपका जो क्रोम ब्राउज़र है उसको यहाँ पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद अब आप लोगों को न्यू टैब ओपन करना है एंड यहाँ पे आप लोगों को एक मैं कोड प्रोवाइड कराऊंगा, उसको आप लोगों को ट्राई करना है। यहाँ पे आप लोगों को वेबसाइट एक सर्च करनी है जिसका नाम है soyab ytr, उसको यहाँ पे आपको सर्च करना है। उसके बाद आपको इस वेबसाइट के अंदर एंटर होना है। एंटर होने के बाद आपको अब यहाँ पे क्या करना है, आपको कुछ इस तरीके से जो इंटरफेस है देखने को मिल जाता है। अब आप लोगों को यहाँ पे एक सर्च बार वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आप लोगों को इसके अंदर ड्रीम लिख के सर्च करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे ड्रीम लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब आपको what is dream eleven 2023 ये आर्टिकल देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, आप लोगों को इसके अंदर एक रेड पट्टी में टेक्स्ट कोड देखने को मिलेगा। मैंने इसके ऊपर हेडिंग डाला हुआ टेक्स्ट कोड। तो आप लोगों को स्क्रॉल करते हुए नीचे की साइड आना है एंड आपको जितना भी रेड कलर की पट्टी का ये टेक्स्ट कोड देखने को मिल रहा है इसको यहाँ से कॉपी करके बैक आना है। एंड बैक आने के बाद आपको मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के अंदर दोबारा जाना है। आने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, आप लोगों को एक ऑप्शन सर्च करना है जिसका नाम है डी एन एस कोड। तो आप लोगों को यहाँ पे डी एन एस कोड देखना है, सर्च करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे डी एन एस कोड लिख के सर्च करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे D N S server address and private D N S का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पे प्राइवेट डी एन एस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे लास्ट में आना है एंड आपको यहाँ पे ये डी एन एस कोड ला के डाल देना है। डालने के बाद अब आप लोगों को क्या करना है, आपको उसको यहाँ पे पेस्ट करके सेव कर देना है। एंड अब आप लोगों को बैक आना है एंड बैक आने के बाद आप लोगों को अपने गेम को ओपन करके देखना है। अगर आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाती है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा क्योंकि फिर ये कंपनी की तरफ से कुछ ग्लिच वगैरह होगा, इशू होगा, वही इसको फिक्स आउट करके देंगे। बस मैंने आप लोगों को कुछ ट्रिक्स एंड मेथड बताए जिनको आप फॉलो करके अपने call of duty mobile game को यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।